हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं JSK vs PR के बीच में ये मैच नंबर 17 SA T20 का खेला जाएगा। देखेंगे किस तरीके से आज आपको फैंटेसी टीम बनानी है, किस तरीके से ये पिच बिहेव करता है, इस पिच पे कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो अच्छा खेलने के चांसेस रखते हैं, कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आप छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। ग्रैंड लीग का डेमो कॉम्बिनेशन और स्मॉल लीग का डेमो कॉम्बिनेशन देखेंगे, जिससे आपको आइडिया लगेगा किस तरीके से आज आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है। तो शुरू करेंगे पिच रिपोर्ट से। जोहानिसबर्ग के ग्राउंड पे ये मुकाबला रात 9 बजे स्टार्ट होगा। कैसा रहता है जोहानिसबर्ग का विकेट, अगर हम बात करें इन शॉर्ट तो ये बल्ले ये जो विकेट है ये बल्लेबाजों के लिए एक्स्ट्रा एडवांटेज देता है, क्योंकि इसकी बाउंड्रीज उतनी बड़ी नहीं होती है। अगर आप देखोगे डोमेस्टिकली 45 मैचेस में 164 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, 12 8 20 और 9 29 बार यहाँ पर 45 मैचेस में से 150 के अबव स्कोर गया है। लास्ट सीजन यहाँ जो मुकाबला खेला गया था 151 फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 133 सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिन को 36, पेसर्स को इक्यावन। यहाँ से आपको लग रहा होगा कि ये एक बहुत ही न्यूट्रल विकेट है, लेकिन लास्ट सीजन ना सात में से एक दो मुकाबले ऐसे थे जहाँ पे बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग गेम हो गया था, क्योंकि एक दो टीम बहुत ख़राब खेली थी, इस वजह से ये गिर गया है नीचे। लेकिन अगर आप इस टूर्नामेंट में देखोगे, पहले इससे पहले देखो जो रिसेंटली टू इंटरनेशनल मैचेस खेले गए थे, 220 और 201 बने, 200 प्लस स्कोर गया दोनों मैचेस में। अभी इस टूर्नामेंट में मोस्ट रिसेंट दो मुकाबले खेले गए, दोनों मुकाबलों को मिला के फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 205, सेकंड इनिंग का 158, स्पिन को 8, पेसर्स को 18। यहाँ से आपको लग रहा है जो मैंने आपको हिस्टोरी की नेचर बताया कि ये विकेट बल्लेबाजों के लिए अच्छा मदद करता है, ठीक है, अगर खुद बल्लेबाज खराब ना खेले तो। बाकी बॉलिंग से एक न्यूट्रल सपोर्ट आप मान के चल सकते हो। यहाँ पर अगर हम बात करें दोनों टीमों के बीच में तीन बार मुकाबले हुए, एक बार टाई रहा है और दो बार पर्ल की टीम ने जीता है, जेएसके अभी तक नहीं जीती इनके सामने। फाइव परसेंट चांसेस है रेन के मैच स्टार्ट के टाइम पे, हो सकता है कि थोड़ा बहुत रेन हो जाए, बट हो सकता है कि वो जल्दी शांत हो जाए और बाद में आपको फिर मैच होता हुआ दिखे। तो आफ्टर टॉस के बाद ही इन्वेस्ट करना, पहले मत करना, क्योंकि हो सकता है मैच थोड़ा लेट स्टार्ट हो तो कई लोगों का शेड्यूल थोड़ा बिगड़ जाता है। कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कौन लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिनर है, ये सारी चीज़ें आपको देखते हुए चलना है, बैटिंग बॉलिंग टेक्निक, ठीक है। इसके अलावा जेएसके की टीम की बात करें जिनका फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है, इनके बहुत सारे प्लेयर आउट ऑफ फॉर्म है। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की पहले बात करते हैं तो Reeza Hendricks, Faf du Plessis, du Plooy और Moeen Ali, David Wiese, Seifert, Lizaad Williams, Burger. Important players की कोई कमी नहीं है, बट फॉर्म देखो, Reeza Hendricks out of form, du Plessis out of form, L du Plooy ने ठीक ठाक किया, मकाने ने लास्ट मैच में अच्छा किया, मोइन अली का फॉर्म ठीक ठाक है, नीचे यहाँ पे फरेरा ने लास्ट मैच में 56 नाबाद किया। उसके अलावा डेविड वीजा का एवरेज सा फॉर्म है, सेफर्ड ने ठीक ठाक किया है, रिचार्ड विलियम्स ने अच्छा किया, बर्जर का फॉर्म भी ठीक ठाक ही है। तो इनके और इनका फॉर्म, इमरान ताहिर का फॉर्म एकदम डिसेंट है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज इनके जो फॉर्म में नहीं है, जिसकी वजह से इनकी टीम इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई है। बस ये दोनों फॉर्म में आ जाए ना तो बॉलिंग इनकी अच्छी है।
इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज है N Burger, Lizaad Williams, Imran Tahir. Death में इनके पास है सेफर्ट, बर्जर और लिजार्ड विलियम्स, यही तीन आपको दिखेंगे। इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की गेंदबाजी करते हैं N Burger, Lizaad Williams, Seifert और ताहिर। अनटिल एल की लोग महंगे साबित ना हो, ये लोग के पूरे ओवर आपको देखते हुए मिलेंगे। सामने अगर लेफ्ट हैंडर टिके हुए हैं तो मोइन अली आपको ठीक ठाक ओवर करते हुए दिखेंगे, तब डेविड वीजा के ओवर कटेंगे। और अगर इन दोनों के ठीक ठाक ओवर हो रहे हैं तो आप ये मान के चलो कि इनमें से किसी का दिन खराब है जिनका ओवर कट रहा है, तो वो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ये लोग ओवर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ये बेंच प्लेयर्स हैं और ये प्लेयर वाइज स्टैट्स है। देखो अभी हमने प्लेयर्स के रोल से देख लिया, इंपॉर्टेंट प्लेयर देख लिया, अभी प्लेयर के स्टैट्स देखेंगे और इससे आगे जब हम टीम सेलेक्ट करेंगे ना तो समझेंगे कौन से प्लेयर का सिचुएशन किस समय ज़्यादा अच्छा है और किस समय ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो आप इजीली अपनी टीम बना पाओगे। तो अभी के लिए सिर्फ और सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो। यहाँ पर देखो, जैसे मान लो किसी प्लेयर का स्टैट्स देखना है, when Madsen अगर खेल रहे हैं तो राइट हैंड बैट्समैन है और ब्रेक बॉलर है। एक सौ बहत्तर मैच की एक सौ सड़सठ इनिंग में चौवालीस सौ तीन रन, इकतीस का एवरेज है, एक सौ अड़तीस स्ट्राइक रेट, तीस बार पचास, दो बार हंड्रेड, एक सौ बहत्तर मैच की तैंतालीस इनिंग में बाईस विकेट निकाले हैं। तो इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का डिटेल में स्टैट्स देख सकते हो। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया है, तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी आपको समझने में, ईजिली आप समझ जाओगे किस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा और किसका नहीं है, ठीक है। और अभी सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, आगे जब टीम बनाएंगे तो समझेंगे किस प्लेयर का सिलेक्शन कब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे Coetzee, N Burger, Imran Tahir, Lizaad Williams, Zaheer Khan और सैम कुक, इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। देखो वहाँ जुड़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आफ्टर टॉस की सारी अपडेट वहीं दी जाती है। बार बार हम वीडियो बना के नहीं डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती है, काफ़ी लोग नहीं देख पाते। टेलीग्राम पे एक मैसेज छोड़ देते हैं, सब लोग देख लेते हैं, तो वहाँ पर ज़्यादा दिक्कत नहीं होती और फिर उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी टीम में ट्राई जो है चेंजेस कर सकते हो। तो प्लीज़ टेलीग्राम से जुड़ जाओ, फ्री है बिल्कुल, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें पर्ल की टीम की, तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है, देखो Jos Buttler, David Miller, Phehlukwayo, Ngidi, McCoy और तबरेज़ शम्सी। इनकी टीम वेल बैलेंस नजर आ रही है क्योंकि इनकी टीम के कुछ एक प्लेयर अच्छी फॉर्म में भी है। अब ये लोग बिहान लुवे को लास्ट मैच में इन्होंने प्रमोट किया और डिसप्रमोट किया, उसका रीज़न ये था कि यहाँ पे इनको अच्छी शुरुआत मिल गई थी तो वो ये डिमोट हो गए। अगर एक विकेट भी जल्दी गिरता है ना, या दसवें ओवर से पहले विकेट गिरता है, तो आपको विहान लुबे ही वन डाउन दिखेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। लास्ट के कुछ मैचेस से जेसन रॉय ने अच्छा किया है, बटलर अच्छी फॉर्म में है, डेविड मिलर लास्ट तीन मैचेस से थोड़ा फ्लॉप में, स्टार्टिंग के दो मैच में अच्छा किया, फेबियन एलन कुछ नहीं किया, ब्यूरन ने नवाद रन किए, आप देखो not out गए मैक्सिमम टाइम। फेलुकावियो ने अच्छा किया है, बी फोर्टन ने लास्ट मैच में तीन विकेट लिया, नगीडी ने काफ़ी अच्छा किया, मकोय ने काफ़ी अच्छा किया, तबरेज़ शम्सी ने भी काफ़ी अच्छा किया। तो ये ध्यान रखना, इनकी टीम वेल बैलेंस नज़र आ रही है, ठीक है।
बी फोर्टन, नगीडी, मकोय, ये इनके पावर प्ले के गेंदबाज, डेथ में फेलुकावे, नगीडी एंड मकोय। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की गेंदबाजी डालते हैं वो कौन कौन है? फेबियन एलन और विहान लुबे को छोड़ दो तो बचे हुए जो गेंदबाजी है ठीक ठाक ओवर डालते हैं। यदि इनमें से कोई महंगा साबित हो रहा है तो यहाँ पे फेबियन एलन और विहान लुबे गेंदबाजी डाल सकते हैं। यदि सामने लेफ्ट हैंडर है, स्पिनिंग ट्रैक है, तो विहान लुबे गेंदबाजी डाल सकते हैं। सामने राइट हैंडर टिके हुए हैं और इनके ओवर खत्म से हो गए तो फेबियन एलन आपको एक और एक आध ओवर डालते हुए दिख जाएंगे। तो इस तरीके से कुछ इनका बॉलिंग डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। देखते हुए चलो, सेम वही फॉर्मेट जिस फॉर्मेट में अभी आपको जेएसके की टीम का स्टैट्स दिखाया। ये जो रिसेंट स्कोर है ये इस टूर्नामेंट से पहले का, इस टूर्नामेंट से इस टूर्नामेंट से पहले का रिसेंट स्कोर मैं अभी आपको जो प्लेइंग इलेवन दिखाया था उसके साथ ही दिखा चुका हूँ। तो अभी सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, आगे टीम बनाएंगे तो समझेंगे कौन से प्लेयर का सिलेक्शन किस समय ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देखते हैं, जब दोनों टीमों का मुकाबला होता है तो कौन से खिलाड़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। देखो यहाँ पे जेएसके की तरफ से एल डुप्लोय दो मैच की एक इनिंग में इकहत्तर रन, इकहत्तर का एवरेज है। विलियम्स कुछ खास नहीं है। और डुप्लेसिस तीन मैच की दो इनिंग में छः एवरेज है। रीजा हेंड्रिक्स तीन मैच की दो इनिंग में छः का एवरेज है, इनका भी बारह बारह रन बनाए, उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। पर्ल की तरफ से जॉस बटलर 122 का एवरेज है, जेसन रॉय 26 का एवरेज है, विहान रोबे तेईस का एवरेज है। उसके बाद बॉलिंग से बात करते हैं तो यहाँ पे रोमारियो सफर तीन इनिंग में दो विकेट है, ताहिर एक इनिंग में एक विकेट है, बाकी उतना कुछ खास नहीं है। यहाँ पर नगीडी तीन मैच की दो इनिंग में चार विकेट, इवान जॉन्स यदि खेलते तो तीन विकेट है, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। यहाँ पर आओ बॉलिंग से वेन्यू स्टेट्स की बात करते हैं। जब इस ग्राउंड पे मुकाबला होता है तो बैटर्स जेएसके की तरफ से रीजा हेंड्रिक्स तैंतीस का एवरेज है, चौदह इनिंग में चार सौ तेईस, फाफ डुप्लेसिस सैंतालीस का एवरेज है, लेकिन इन लोगों का हेड टू हेड में रिकॉर्ड खराब था, ये आपको ध्यान रखना है। प्लोय का हेड टू हेड में रिकॉर्ड बढ़िया था, वेन्यू पे भी अच्छा है, छह इनिंग में दो सौ अड़तालीस रन, मकान ने थर्टी नाइन की एवरेज से रन बनाए हैं। पर्ल की तरफ से Jason Roy head to head में रिकॉर्ड अच्छा था और डेविड मिलर का भी, इनका भी यहाँ पर वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है। बटलर ने थोड़ा डिसेंट रिकॉर्ड यहाँ पे होल्ड किया हुआ है। बॉलिंग से बात करते हैं, कोइटजी के खिला नहीं रहे, अदरवाइज इनका रिकॉर्ड अच्छा है। सेफर्ट सात इनिंग में आठ, फंगीसो पाँच इनिंग में सात, बर्जर छः इनिंग में सात, सीमेंट्स खेल नहीं रहे, अदरवाइज इनका रिकॉर्ड अच्छा है। शमसी इस ग्राउंड पे रिकॉर्ड अच्छा रखते हैं, तीन इनिंग में चार और फलूका वे दो इनिंग में पाँच विकेट है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें प्लेयर बैटल की तो यहाँ पे आपको कुछ एक प्लेयर की वीकनेस का पता चलेगा। जैसे फाफ डु प्लेसिस है, नगीडी के सामने पंद्रह गेंदों में दो बार आउट हुए हैं, मकोई ने दस गेंदों में एक बार आउट किया है, तब सॉरी फेबियन एलन ने दो बार आउट किए तेईस गेंदों में, लेकिन इन्होंने चालीस रन भी किए हैं। रीजा हेंड्रिक्स मकोई ने नौ गेंदों में दो बार आउट किया, मोइन अली मकोई ने सोलह गेंदों में दो बार आउट किया। तो ये ध्यान देना, ओबेद मकोय, ओबेद मकोय, ओबेद मकोय, ठीक है। सेफर्ट को मकोई ने एक बार आउट किया है और फेबियन एलन ने एक बार, डेविड वीजा को फेबियन एलन ने एक बार आउट किया है, ठीक है। यहाँ पर आओ तो यहाँ पर आपको डेविड वीजा का नाम थोड़ा ज़्यादा दिखेगा और इमरान ताहिर का। जेसन रॉय डेविड वीजा को चौंतीस गेंदों में तीन बार आउट किया, हालांकि जेसन रॉय ने रन भी किए हैं। बटलर को मोइन अली ने पैंतीस गेंदों में दो बार आउट किया, लेकिन इन्होंने रन भी किए हैं। डेविड मिलर को मोइन अली ने दो बार आउट किया। तो यहाँ पे भी ताहिर है, ताहिर है, मोइन अली है और मोइन अली है।
बाकी डेविड वीजा अब यहाँ पे फिर से आपको दिखेंगे, दो बार आउट किया फैबियन एलन को। विहान लुबे, इमरान ताहिर ने इनको दो बार आउट किया है। यहाँ पर आओ, डेन विलांस खेल नहीं रहे। तो यहाँ पर मोइन अली, डेविड वीजा और इमरान ताहिर का नाम थोड़ा ज़्यादा कॉमन दिखा होगा। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ।
कीपिंग सेक्शन से बात करें तो जॉस बटलर ही एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे क्योंकि विकेट कीपिंग है, प्लस फॉर्म भी है और ओपन कर रहे हैं, कप्तानी मटेरियल रहेंगे क्योंकि लगातार स्कोरिंग भी अच्छा कर रहे हैं। डोनोवन फरेरा लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा किए, लेकिन बल्लेबाजी ना काफ़ी नीचे है, तो वो एक दिक्कत रहता है कि कब बल्लेबाजी ज़्यादा है कब कम आए, तो एक वेस्ट जाने का जो फैक्टर रहता है ना वो भी हो सकता है अगर आपने इनको लिया और बल्लेबाजी नहीं मिली तो। तो अभी के लिए नहीं लिया है। बॉल बैटिंग सेक्शन से ना जेसन रॉय जो कि अच्छे नंबर्स रखते हैं सामने वाली टीम के अगेंस्ट, अच्छी स्ट्राइक रेट से रन्स बनाए हुए हैं। और एक चीज़ है कि लास्ट दो मैचेस से ठीक ठाक कर रहे हैं और ये बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट है। तो टेक्निकली अगर आप देखोगे कि एक ठीक ठाक पिक नज़र आ रहे हैं, बट वही है कि थोड़ा सा इनकन्सिस्टेंसी है इनमें, तो वो कभी कभी आ जाएगी तो दिक्कत हो सकता है आपको। डेविड मिलर भले ही लास्ट तीन मैचेस से उतना अच्छा नहीं किया, बट इनमें एबिलिटी है कि ये कभी भी बड़ी पारी खेल सकते हैं और अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है। एल डुप्लॉय को रिसेंट फॉर्म देखते हुए प्लस हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, वो चीज़ को देखते हुए मैंने लिया है क्योंकि रिसेंटली करंट फॉर्म इनका ज़्यादा अच्छा है। Faf du Plessis, Reeza Hendricks small league के काफ़ी बेटर पिक है क्योंकि टेक्निकली दोनों ही स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज हैं, बट प्रॉब्लम कहाँ पे, प्रॉब्लम ये दोनों की फॉर्म। अब जो फाफ डु प्लेसिस की कमी है ना वो ये है कि ये थोड़ा सा एक तो फॉर्म ख़राब है, ऊपर से ये लेफ्ट आर्म पेसर के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और वहाँ पे ओबेद मकोय है जिनके अगेंस्ट एक बार आउट भी हो चुके हैं। अगर चलो left arm left arm pacer के सामने बच भी गए तो नगीडी के सामने स्ट्रगल करते हैं, नगीडी इनको दो बार आउट कर चुके हैं। तो ये चीज़ को देखते हुए मैंने इनको छोड़ दिया है। हो सकता है अच्छा भी खेल जाए क्योंकि क्वालिटी प्लेयर्स के ऊपर ये सब चीज़ें उतना मैटर नहीं करती है, उनको बस एक पारी चाहिए। बट नंबर्स देखते हुए मैंने इनको छोड़ा है। रिजा हेंड्रिक्स को भी मैं लेना चाहता हूँ, इन दोनों में से मैं किसी एक को जरूर लेना चाहता हूँ क्योंकि दोनों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं और ये बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट है, तो मैं लेना तो चाहता हूँ। बट रिजा हेंड्रिक्स भी क्या है, अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करेगी तो शायद मैं लेके चले जाऊँ, अगर सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी आई तो शायद मैं छोड़ दूँ क्योंकि ये स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेल पाते हैं। सामने बी फोर्टेन तबरेज़ शम्सी है, जिसमें से बी फोर्टेन जो है पावर प्ले में ही गेंदबाजी करने आते हैं और ये ना ये भी जो है मकॉय के सामने थोड़ा स्ट्रगल करते हैं। तो ओबेद मकॉय के सामने ये भी दो बार विकेट दे चुके हैं, इसलिए मैंने थोड़ा इनको दोनों को अवॉइड किया है। लेकिन देखो बैटिंग विकेट पे ना ऐसे क्वालिटी प्लेयर्स कभी भी अच्छा कर सकते हैं, तो अगर आप लेना चाहते हो तो दोनों को ले सकते हो। मैं भी अब बता दूंगा किसको किसकी जगह लेके जा सकते हो। एम बी व्यूरेन का ना थोड़ा बल्लेबाजी क्रम का डाउट रहता है, कभी डिमोट कभी प्रमोट। तो अगर ये पाँचवें नंबर पे भी आते हैं, इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करती है ना, तो इनको अगर तेरहवें या चौदहवें ओवर में बल्लेबाजी मिलती है तो ये तीस चालीस रन बनाने का दम रखते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि बल्लेबाजी फैक्टर बल्ले बल्लेबाजी पोजीशन थोड़ा नीचे, वो एक फैक्टर रह सकता है। मकान्या देखो ठीक ठाक फॉर्म है, लास्ट मैच में चालीस रन किया और नंबर्स भी अच्छे हैं, आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं ज़्यादा भरोसा इन पर कर नहीं रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा हाँ, इनके बारे में मैं आपको एक बात बता दूँ, जब मैं एयरपोर्ट पे था ना, जोहानिसबर्ग के एयरपोर्ट पे, तो ये लोग का जो डोमेस्टिक क्रिकेट होता है ना, जो C S A T twenty आप देखते हो, वहाँ पे मैं इनसे मिला भी था, ठीक है, इनके साथ मेरी फ़ोटो भी है और एयरपोर्ट में हम दोनों साथ में लाइन में साथ में ही खड़े थे। तो ये वाली बात थी, जस्ट मैंने ऐसे ही बता दिया। इसके अलावा रोमारियो शेफर्ड की बात करें तो रोमारियो शेफर्ड आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे, डेथ में आते हैं, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज बल्ले से भी अच्छा कर सकते हैं। फेलुकावियो देखो स्पेशली फर्स्ट इनिंग में ये डेथ में आते हुए दिखेंगे, सेकंड इनिंग में ना अगर थोड़ा सा भी विकेट स्लोनेस दिखा विकेट पे तो इनका स्लोअर और कटर्स अच्छा खासा काम करेगा। तो ये दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट पिक, थोड़ा जो रिस्क लेना चाहे कप्तानी भी बना सकते हो। उसके बाद मोइन अली सामने वाले कुछ एक बैटर के सामने अच्छा खासा नंबर है बॉलिंग से, प्लस इनके पास ना हिटिंग एबिलिटी भी है, ऐसे ग्राउंड पे इनको प्रमोशन मिल सकता है, तो मस्ट है पिक। विहान लुबे एक रिस्क हमेशा रहता है कि इनको कभी भी डिमोट किया जा सकता है, लेकिन अगर इनकी टीम के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों का विकेट दस ओवर से पहले गिर जा सक गिर जाए ना तो ये वन डाउन ही आते हुए दिखेंगे, तो और फिर थोड़ा बहुत गेंदबाजी भी कर सकते हैं अगर सामने कोई लेफ्ट हैंडर है तो। बट सामने वाली टीम में उतने लेफ्ट हैंडर नहीं है, तो मैंने इनको छोड़ा हुआ है फिलहाल के लिए। और बैटिंग ऑर्डर भी कभी भी डिमोट हो जाता है तो एक रिस्क भी है। फैबियन अलन देखो गेंदबाजी का कोई श्योरिटी नहीं है, लॉट्स ऑफ गेंदबाजी है, गेंदबाजी ऑप्शन इनकी टीम में है, बल्लेबाजी से कोई नहीं है, आ, आ, मतलब एक रिलायबिलिटी नहीं है कि किस पोजीशन पे आते हैं, तो एक एवरेज पिक। डेविड वीजा का बॉलिंग से थोड़ा नंबर्स ठीक है, डेट्स वाई मैंने इनको ले लिया है। बल्लेबाजी भी आती है, गेंदबाजी भी आती है, तो ये अच्छा करने का दम रखते हैं, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, पहले साउथ अफ्रीका के लिए ही खेलते थे, फिर ये चले गए नमीबिया में। अभी क्या है ना कि आप इनको छोड़ के, जैसे मैंने आपको बताया फाफ डुप्लेसिस या रीजा हेंड्रिक्स में से किसी को लेना चाहो तो लेके जा सकते हो रीजा हेंड्रिक्स को स्पेशली इन फर्स्ट बल्लेबाजी। तो ये चेंज मैं भी कर सकता हूँ, आफ्टर टॉस की बात है। आ, उसके बाद बॉलिंग से मैंने नगीड़ी को लिया है, मस्ट पिक रहेंगे चाहे कोई भी इनिंग हो। लिजार्ड विलियम्स की बात करें तो लिजार्ड विलियम्स अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तब ये डेथ में आते हैं और विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी कराएगी तो शायद मैं इनकी जगह पे ना इमरान ताहिर को लेके चले जाऊँ, लेकिन इमरान ताहिर का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, भले थोड़ा किफ़ायती रहते हैं, लेकिन वो विकेट टेकिंग जो एबिलिटी है ना वो थोड़ी घट गई है। आप देखोगे अगर तो उतना अच्छा गुच्छे में विकेट जो लेते थे ये वो नहीं ले पा रहे हैं। उसके अलावा देखो तबरेज़ शम्सी अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे तो ये मस्ट पिक हो जाएंगे, नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं, फर्स्ट इनिंग में भी अच्छे पिक रहेंगे, लेकिन मैं बैटिंग विकेट को देखते हुए ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। मैंने मकॉई को लिया है क्योंकि मकॉई के नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं इस टीम के अगेंस्ट और इनका फॉर्म भी अच्छा है, इसलिए। बी फोर्टन देखो अगर स्पिनिंग ट्रैक रहा ना तो आप इनको ऊपर रिस्क ले सकते हो, अगर सामने वाली टीम के पावर प्ले के जो है आप लोग प्लेयर नहीं ले रहे हो तो ठीक है, तब ये उस समय अच्छा कर सकते हैं। अभी देखो थोड़ा स्टार्टिंग में फॉर्म अच्छा नहीं था इसलिए मैंने अवॉइड किया है, बट ये जनरली पावर प्ले में ही आते हैं। इमरान ताहिर का भी बता दिया, मकोई का भी बता दिया, बाकी नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं।
लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है, जहां पे कप्तानी बटलर, वाइस कप्तानी मैंने मोइन अली को दिया है। सामने लेफ्ट हैंडर्स देखते हुए मैंने इनको वाइस कप्तानी दिया है। अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी, सॉरी पहले बल्लेबाजी करेगी तो ही मैं इनको वाइस कप्तानी दूंगा, अदरवाइज सैफर्ट भी एक अच्छी ऑप्शन है स्मॉल लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। बाकी इस टीम में देखो रीजा हेंड्रिक्स या फिर फॉफ डुप्लेसिस को आप कब ले सकते हो, किसकी जगह ले सकते हो, बॉलिंग में तबरेज़ शामसी को कब लेके जा सकते हो, इमरान ताहिर को कब लेके जा सकते हो, सारी चीज़ें मैंने आपको वीडियो में एक्सप्लेन करी है। बस आपको आफ्टर टॉस की अपडेट का पता होना चाहिए, जो हम टेलीग्राम पे देते हैं बिल्कुल फ्री में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है हमारे टेलीग्राम चैनल का, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। जब वहाँ जुड़ जाओगे सारी अपडेट मिल जाएगी और वीडियो में जो पॉइंट समझाएगा जब दोनों का मिक्स करोगे तो आपको खुद से समझ में आने लगेगा कि किस समय किस प्लेयर को लेना सही है और किस समय किस प्लेयर को ड्रॉप करना सही है। तो आप अकॉर्डिंगली अपनी खुद से टीम बना पाओगे, समझ पाओगे क्या सेंस बैठ रहा है टीम बनाने के लिए, ठीक है। और ये स्मॉल लीग का टीम है, तीन चार मेंबर वाला, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। ग्रैंड लीग के लिए आपको कुछ एक डिफरेंशियल चीज़ें करनी रहती है, कुछ हटके जो बहुत कम लोग सोचें, जैसे कुछ एक ट्रंप पिक्स हैं, Reeza Hendricks, Faf du Plessis, Wiaan Lubbe, Tabraiz Shamsi, Imran Tahir, इन लोगों को ना एज प्लेयर रोटेट करो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, जिस भी डायरेक्शन में टीम बना रहे हो। प्लस ये जो मैंने अभी safe captaincy vice captaincy options बताए ना, इसमें जीएल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी ऐड कर लो, Jason Roy, David Miller, Faf du Plessis, Reeza Hendricks, और इन लोगों के ऊपर कप्तानी वाइस कप्तानी रोटेट करो। जैसे मैंने यहाँ पे फॉफ डुप्लेसिस, रीजा हेंड्रिक्स को ले लिया है, यहाँ कप्तानी फेलुकावे, वाइस कप्तानी सेफर्ड को कर दिया है, यहाँ पे मैंने ताहिर को ले लिया है, वहाँ विहान लुबे को भी ले लिया है, और डेविड वीजा तो है ये लेस सेलेक्टेड खिलाड़ी। तो सारी चीज़ें मैंने आपको इसमें दिखाई है किस तरीके से आपको यूज़ करना है, क्योंकि ग्रैंड लीग में सत्तर से अस्सी परसेंट ना लक फैक्टर रहता है। अगर आपका लक अच्छा है तो ही आप ग्रैंड लीग में रैंक अच्छी लेके आ पाओगे, अदरवाइज हो सकता है आपका कुछ हो ना पाए, क्योंकि ग्रैंड लीग में ना लक बहुत ज़्यादा ही काम करता है। स्मॉल लीग में स्किल्स पे आप काम कर सकते हो, इसमें आपकी स्किल के ऊपर आपको जो है प्रॉफिट बन सकता है। तो प्लीज़ आप लोग अपने अकॉर्डिंगली टीम बनाइएगा, ज़रूरी नहीं है कि आपको सेम बनानी है, जस्ट आपको समझाने के लिए दिखाया गया है। बाकी होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया है। फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, बिल्कुल फ्री है। और अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है ना सच में, तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।